Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 27th of May 2023. तो गाइस आज है तारीख 27 मई 2023 और है सैटरडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में राइट टाइम पाँच बजे आपको ये वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन कौन समय पर वीडियो में प्रेजेंट हो चुका है नीचे लाइव चैट में ज़रूर से मेंशन करना। इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं। इसके साथ साथ बाकी सारे इंपॉर्टेंट सोर्सेज जैसे कि PIB, down to earth, live के न्यूज़ आर्टिकल्स को भी प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में डिस्कस करते हैं। इस लेक्चर का जो एंड है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको मिस मत करना। अगर आप उसको मिस करते हो तो काफ़ी बड़ी मिस्टेक करने वाले हो, क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपको डेली बेसिस पे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाई जाती है। यानी पूरे लेक्चर को अच्छे से सुनो, लास्ट में टेस्ट दो, जो भी आपका स्कोर आता है उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना, एक हाई कॉन्फिडेंस आपके अंदर आता हुआ नजर आएगा। बाकी इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह चाहिए उसके लिए आपने टेलीग्राम पर जाना है, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना है Deepak Yadav Education UPSC, आपको ये टेलीग्राम चैनल मिलेगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो उसके लिए इंस्टाग्राम पे जा सकते हो, वहाँ पर जाकर फिर से लिखना पड़ेगा Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे बारह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। ना फाइनली स्टार्ट करते हैं सेशन को। काफ़ी कुछ है डिस्कस करने के लिए, बहुत ध्यान से सुनना क्योंकि लास्ट में आपने टेस्ट देना है, याद रखना। तो इस आर्टिकल को हम लोग GS paper number three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर सकते हैं। यहाँ पर एक मिसाइल सिस्टम की बात हो रही है जिसका नाम है आयरिस, यानी I R I S T surface launch missile system. ये आप देख पा रहे हो ना, यही है सरफेस लॉन्च मिसाइल सिस्टम। ये खबरों में क्यों है, हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, पहले कारण जानते हैं, फिर उसके बाद फैक्चुअल डेटा जो एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा। ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यूरोपियन यूनियन, यूरोपियन यूनियन मतलब 27 देशों का पूरा ग्रुप जो यूरोप कंट्रीज हैं। दूसरी तरफ है यहाँ पर नेटो यानी नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। जरा बता दो नेटो में कितने देश हैं, ठीक है। तो एक तरफ हो गए यहाँ पर ये 27 कंट्रीज, इसमें नेटो के दो मेंबर्स और हैं, एस्टोनिया, लातविया। एस्टोनिया लातविया भी नेटो का हिस्सा है, ध्यान रखना। तो यूरोपियन यूनियन, एस्टोनिया, लातविया, ये जो कंट्रीज हैं ये जल्द ही जर्मनी के साथ में बात करने वाली हैं। इवन जर्मनी की यहाँ पर एक डिफेंस कंपनी है जिसका नाम है देल डिफेंस, इनसे बातचीत करेंगी ताकि इस कंपनी से इसी वाले मिसाइल सिस्टम को ये परचेज कर सकें। बस ये है न्यूज़। इस वजह से यहाँ पर ये जो IRIS T S L M air defence system है वो न्यूज़ में बना हुआ है। आओ इस डिफेंस सिस्टम के बारे में फैक्चुअल डेटा कवर करेंगे क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है ये डिफेंस सिस्टम रिसेंटली न्यूज़ में है, बताओ कौन से देश का है ये। ऐसे कई क्वेश्चन पहले भी पूछे गए हैं, याद होगा आपको। तो ये जो मिसाइल सिस्टम है ये मीडियम रेंज वर्जन है, मीडियम रेंज तक के टारगेट को ये हिट कर सकता है। और इस पूरे सिस्टम को डिज़ाइन और प्रोड्यूस दोनों ही यहाँ पर जर्मनी की कंपनी है डेल डिफेंस, उसने किया है।
ये सिस्टम एक पर्टिकुलर एरिया को, यानी कि जिस भी एरिया में इसको तैनात कर दिया जाए वहाँ पे 360 डिग्री प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाता है। अब किससे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएगा? मान लो हवा में दुश्मन का हेलीकॉप्टर है, एयरक्राफ्ट है, क्रूज मिसाइल या फिर कोई वेपन और दूसरा है, तो उन सबको यह हवा में उड़ाने का काम कर सकता है। अच्छा, मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ। हाँ, पहले उससे पहले आपने थोड़ी लोकेशन के बारे में देख लेना है। अभी हम बात कर रहे थे यूरोपियन यूनियन की, तो ये आपका पूरा यूरोपियन यूनियन देखने को मिल जाएगा। और अभी हम लातविया एस्तोनिया की बात कर रहे थे, तो यहाँ पर आपको वो देश देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, आगे आते हैं। हाँ, ये वाला पिक्चर देखो, इस वाले पिक्चर में आपको अच्छे समझ में आएगा कि ये वेपन कैसे काम करेगा। इस मिसाइल सिस्टम में कई सारी गाड़ियाँ होंगी, कई सारे व्हीकल होंगे, उसमें अलग अलग चीज़ होंगी, रडार भी होगा, है ना, लॉन्चर आपके 1 2 3 करके लॉन्चर होंगे। तो जिस एरिया में यहाँ पे इसको खड़ा कर दिया जाएगा उस एरिया में कहीं से भी अगर अटैक हो रहा हो, इधर से कोई अटैक हो रहा हो या इधर से कोई अटैक हो रहा हो, इधर से इधर से कहीं से भी 360 डिग्री में, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये 360 डिग्री में इस पर्टिकुलर एरिया को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाने का काम करता है ये वाला डिफेंस सिस्टम। ठीक है, समझ में आ गया। एक साथ बहुत सारे अगर टारगेट्स हैं उनको भी यहाँ पर ये हिट कर सकता है। अगर कोई शॉर्ट रेंज का है वो भी हिट कर सकता है, मीडियम रेंज की दूरी पर है तो उसको भी ये हिट कर सकता है। ये आपने ध्यान में रखना है। क्लियर हो गया। इसमें पूरे सिस्टम में तीन व्हीकल होते हैं, एक मिसाइल लॉन्चर, एक रडार और एक फायर कंट्रोल रडार आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, उसी रडार के माध्यम से कह सकते हो जो टारगेट है उसको कैप्चर किया जाएगा, क्योंकि इसमें रडार लगा रखा है 250 किलोमीटर तक की रेंज वाला। ठीक है, तो जो मिसाइल्स हैं वो मिसाइल क्या करेंगी, इंफ्रारेड इमेजिंग का यूज़ करेंगी ताकि अपने टारगेट को आप पता लगा सकें, और टारगेट का जैसे ही पता लगता है वैसे यहाँ पर इसमें से मिसाइल छूटेगी और अपने टारगेट को जाकर वो हिट कर देगी। कुछ इस प्रकार का ही सिस्टम काम करता है। अच्छा, इतना कुछ ध्यान रखना है, इतना कुछ ध्यान मत रखो दोस्त। करना क्या है, एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये ज़रूर ध्यान रखना, Iris T surface launch missile system news में था, कौन से देश का है ये, ये जर्मनी का है। ठीक है, आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल में मछलीपत्तनम पोर्ट के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। तो ये मछलीपत्तनम क्या है, ये बंदरगाह क्या है, इसको समझेंगे, लोकेशन समझेंगे, लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़, अभी मैं आपको पोर्ट का एक मॉडल समझाऊंगा। बंदरगाह के भी अलग अलग मॉडल होते हैं, यहाँ पे एक नया मॉडल चर्चा में, वो आपने पता होना चाहिए। उससे पहले ये डिस्कस करेंगे आखिरकार ये बंदरगाह न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं, वो जो चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने यहाँ पर मछलीपत्तनम पोर्ट का उद्घाटन किया है, इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। ये जो पोर्ट है ये एक डीप सी पोर्ट है जो कि बे ऑफ बंगाल के तट वाले रीजन पर देखने को मिलेगा, स्पेशली आंध्र प्रदेश के अंदर में जो कृष्णा डिस्ट्रिक्ट है वहीं पर यह पोर्ट स्थित है। अच्छा, अगर हम देखें तो इंडिया के पास में वैसे कई सारे बंदरगाह हैं। बंदरगाह कहाँ बनता है? जहाँ पे समुद्र वाला हिस्सा है, ऑब्वियस ही बात है। तो जितने ही बंदरगाह होंगे ये समुद्र से जहाँ पे इंडिया की बाउंड्रीज टच हो रही है वहीं पर होंगे, है ना। तो आंध्र प्रदेश कहाँ पर है? ये रहा आंध्र प्रदेश। मैं आपको आजकल रोज मैप दिखा रहा हूँ, इंडिया का मैप रट गया होगा, मैप मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आंध्र प्रदेश के साथ में कौन कौन सी स्टेट्स है जो कि बाउंड्रीज को शेयर करते हैं, पहले ये डिस्कस करेंगे। ऊपर तेलंगाना है, छत्तीसगढ़ है, ओडिशा है, कर्नाटका है और नीचे तमिलनाडु है जो कि अपने बाउंड्रीज को शेयर करते हैं। ये हो गया bay of Bengal. Bay of Bengal के तट वाले रीजन पर आप देख पा रहे होंगे ये यहीं पर मछलीपत्तनम पोर्ट है। जो मैंने सर्कल बना दिया ना, यही है पोर्ट जिसकी चर्चा हम अभी कर रहे हैं। इसी पोर्ट से क्या होगा, यहाँ पे सामान लाओगे, जहाज़ों में लादा जाएगा, इससे यहाँ पर वो जो सामान है हम दुनिया भर में अलग कंट्रीज़ को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, या इंपोर्ट करना है तो यहाँ पर उन्हीं जहाज़ से इस पोर्ट पर यह सामान आ सकता है। और केवल यहाँ पर आंध्र प्रदेश नहीं, तेलंगाना को भी अगर सामान को एक्सपोर्ट करना है तो वो भी यहाँ पर आप कह सकते हो अपना सामान इस पोर्ट पर पहुँचाएंगे और इसी पोर्ट के माध्यम से वो एक्सपोर्ट किया जाता है। क्लियर हो गया। अब जो ये पोर्ट का डेवलपमेंट है वो वहाँ की राज्य सरकार ने किया है, स्टेट गवर्नमेंट ने किया है। और ये जो पोर्ट है ना, ये एक मॉडल के अंदर काम करता है जिसका नाम है लैंड लॉर्ड मॉडल। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लैंड लॉर्ड मॉडल क्या होता है आगे हम इसको डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो इसी मॉडल के तहत पूरा का पूरा जो ये बंदरगाह है वो आज के समय पर ऑपरेट किया जा रहा है, चला जा रहा है। और इसको यहाँ पे डेवलप किया गया है लगभग 5156 करोड़ में। ये जो प्रोजेक्ट है इसको लागू कौन कर रहा है, इसके लिए यहाँ पर Machilipatnam port development corporation limited एक अलग से स्पेशल पर्पस व्हीकल यानी अलग से बॉडी बनाई गई है राज्य सरकार के थ्रू, यानी आंध्र प्रदेश की सरकार की ही एक बॉडी है जो कि यहाँ पर इस पोर्ट को कंट्रोल कर रही है आज के समय में। इस पोर्ट की कैपेसिटी काफ़ी बड़ी, यहाँ पे काफ़ी कुछ रख सकते हो, 35 मिलियन टन तक की कैपेसिटी है, जहाँ पे आप काफ़ी कुछ रखने के बाद में एक्सपोर्ट कर सकते हो। अलग अलग डिपार्टमेंट्स रखे हैं, एक डिपार्टमेंट कोल के लिए, बाकी तीन डिपार्टमेंट अलग अलग है जहाँ पे आप सामान को स्टोर कर सकते हो। ठीक है, यहाँ से आप कोयला हो गया, खाद हो गया, कुकिंग ऑयल हो गया, कुकिंग ऑयल हो गया, उसके बाद कंटेनर्स, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हो गए, सीमेंट, ग्रेनाइट, उस इन आयरन ओर वगैरह से जैसी चीज़ों को एक्सपोर्ट कर सकते हो। ठीक है, इतना यहाँ पर क्लियर हो गया। अब बात यह है कि लैंडलॉर्ड पोर्ट मॉडल क्या होता है, जिस मॉडल के तहत ये मछलीपत्तनम पोर्ट काम करता है। आपसे यहाँ से ना डेफिनेटली सवाल बन सकता है, अब ध्यान से सुनना। ये एक ऐसा मॉडल होता है जहाँ पे पब्लिकली गवर्न्ड पोर्ट अथॉरिटी, जो ये यानी कि कह सकते हो सरकारी body, government body, government body क्या करती है, एक रेगुलेटरी बॉडी का काम करती है। तो लैंडलॉर्ड पोर्ट मॉडल में जो बंदरगाह होगा उसको रेगुलेट करने का काम, उसको कंट्रोल करना काम करने का काम सरकारी बॉडी का होगा। बाकी वहाँ पे ऑपरेशंस चलाने का काम, यानी कि आगे जो भी कार्य होगा उस पोर्ट का उसको आगे बढ़ाने का काम प्राइवेट कंपनीज करेंगी। ठीक है, तो दोनों का ही रोल है, लेकिन गवर्नमेंट वाली कंपनी का काफ़ी बड़ा रोल है। इवन आप कह सकते हो जो पोर्ट अथॉरिटी होती है जिसको सरकार कंट्रोल कर रही है, वही यहाँ पर उस पोर्ट की ओनरशिप भी रखती है। ठीक है, यानी कि सरकार की ओनरशिप होती है उस बंदरगाह को लेकर, जबकि उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह को लेकर कोई काम करना है तो वो प्राइवेट कंपनियों को दे दिया जाता है। प्राइवेट कंपनी अपना काम कर रही होती हैं, कार्गो को कैसे हैंडल करना है, क्या इंस्टॉल करना है, क्या इंस्टॉल नहीं करना, वो प्राइवेट कंपनीज के ऊपर रहता है। लेकिन मेन काम हमारी पब्लिकली यानी कि गवर्नमेंट ओन्ड कंपनीज के पास में होता है। ठीक है, लैंडलॉर्ड पोर्टल, ये पोर्ट मॉडल समझ में आ गया। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। अगले आर्टिकल को जीएस पेपर नंबर 3 एनवायरनमेंट वाले सेक्शन से लिंक कर पाओगे और जीएस पेपर नंबर 1 ज्योग्राफी के सेक्शन से लिंक कर पाओगे। हीट वेव के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। अब हीट वेव एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो हमने कई बार पढ़ रखा है, आपने ही पढ़ रखा है, इसमें ज़्यादा कुछ टाइम वेस्ट करेंगे नहीं, थोड़ी देर में यहाँ पर कवर करके आगे बढ़ेंगे। तो हमारा जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, भारत का जो मौसम विभाग है, उन्होंने अभी एक हीट वेव वार्निंग जो है वो जारी कर दी है दिल्ली के अंदर में और दिल्ली के आसपास के एरियाज़ के लिए। क्यों? क्योंकि जो टेम्परेचर है कई सारे हिस्सों में 45 डिग्री सेल्सियस से ऊपर पहुंच गया है। ठीक है, तो हीट वेव्स जो है कब देखने को मिल जाता है? तो हीट वेव्स आपको मार्च और जून के महीने में देखने को मिलते हैं। ठीक है, और रेयर केसेस अगर कुछ ऐसे केसेस निकल कर आ गए कि गर्मी पड़ी रही है, लगातार पड़ रही है, तो जुलाई में भी हीट वेव्स देखने को मिल सकती हैं। हीट वेव्स का मतलब ये होता है कि देखो एक नॉर्मल टेम्परेचर चल रहा है, अब उस नॉर्मल टेम्परेचर में अचानक से सडनली 4 से 5 डिग्री सेल्सियस बढ़ जाए तो वो क्या कहलाएगा? हीट वेव कहलाएगा। ठीक है, 45 डिग्री जैसे मान लो सपोज कहीं पर 42 डिग्री 43 डिग्री सेल्सियस था पहले से नॉर्मल तरीके से, और अचानक से 3-4 डिग्री सेल्सियस बढ़ गया, अब वो 45 से ऊपर पहुंच गया, तो वो हीट वेव वाली कंडीशन में आएगा, वहाँ पे बहुत ज़्यादा बिकट तरीके से गर्मी पड़ रही है। ठीक है, क्लियर हो गया। तो पूछा जाए हीट वेव क्या है, तो हीट वेव एक ऐसा पीरियड है जहाँ पर हाई टेम्परेचर्स देखने को मिल जाते हैं, वो भी एबनॉर्मल तरीके से अचानक से यहाँ पर टेम्परेचर का बढ़ जाना। जो ज़्यादातर हीट वेव्स आपको देखने को मिलेंगे वो इंडिया में नॉर्थ वेस्टर्न हिस्सों में, ऊपर नदन वाले रीजन में जो समर वाले सीज़न होता है, गर्मियों का हिस्सा होता है, वहाँ पर गर्मियों में ज़्यादातर देखने को मिलता है। अच्छा, हीट वेव के पीछे का कारण क्या है? एक लौता इंपॉर्टेंट कारण क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज यानी कि लगातार टेम्परेचर का बढ़ना, गर्मी का बढ़ना। और गर्मी बढ़ किसकी वजह से रही है? इंसानों की वजह से। जो ये प्रदूषण हो रहा है, पोल्यूशन की वजह से यहाँ पर ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, वो तो खैर दूसरा टॉपिक हुआ ग्लेशियर्स पिघलने का, लेकिन इन पोल्यूशन की वजह से कार्बन एमिशन भी हो रहा है, जिसकी वजह से टेम्परेचर राइज हो रहा है। तो एक मेन कारण है जिसकी वजह से कई भी बार बारिश कभी हो रही है, नहीं हो रही है, टेम्परेचर का आप जो हमारा वेदर है आप उसकी प्रॉपर फोरकास्टिंग भी नहीं कर पा रहे हो, और इसी की वजह से हीट वेव भी चलता है। अब हीट वेव के हेल्थ इंपैक्ट्स क्या पड़ते हैं? बहुत बुरे पड़ते हैं। जब जब इतनी बिकट तरीके से गर्मी पड़ेगी तो बॉडी में डिहाइड्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, पानी की कमी हो जाएगी, हीट क्रैम्प्स होने लगेंगे, हीट स्ट्रोक पड़ने लगेंगे। ठीक है, ऐसे कई सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पे इंसानों की, जो खासकर बुजुर्ग लोग हैं उनकी जान भी चली जाती है। बुजुर्ग लोगों के लिए स्पेशल यहाँ पे वार्निंग्स निकाली जाती हैं हर साल। तो ये था यहाँ पर पूरा का पूरा हीट वेव को लेकर कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं दोस्तों। अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पर जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है यार हमारा 2000 प्लस लाइक्स का, आप उसको अचीव करवा सकते हो, तो इतना सपोर्ट ज़रूर से कर दिया करो। ठीक है, सपोर्ट मिलता है, मोटिवेशन मिलता है, वीडियो में कंटिन्यूस रख पाता हूँ। ठीक है, अगला जो आर्टिकल ये बात करता है मेगा टेक्सटाइल पार्क के बारे में। अब ये क्या है इसको समझते हैं। हमारे पीएम मोदी का रिसेंटली एक स्टेटमेंट आया है। क्या स्टेटमेंट आया है कि एक नया जो मेगा टेक्सटाइल पार्क है धार डिस्ट्रिक्ट के अंदर में यहाँ पर बनाया जा रहा है, धार डिस्ट्रिक्ट में। ये क्या करेगा, ये मेक इन इंडिया वाला जो प्रोजेक्ट है भारत का उसको मजबूत करेगा, कई सारी नौकरियां जनरेट करेगा, इस वजह से ये न्यूज़ में है। तो ये मेगा टेक्सटाइल पार्क क्या है इसको समझते हैं। देखो ऐसे पार्क कई सारे बनने वाले हैं आने वाले समय में। ऐसे मेगा टेक्सटाइल पार्क तमिलनाडु में आने वाला है, तेलंगाना, गुजरात, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र में भी यहाँ पर ये पार्क्स बनेंगे, जिसका नाम है क्या, पीएम मित्र, पीएम मित्र स्कीम, ध्यान रखना पीएम मित्र स्कीम के अंडर में ही ये पार्क बनाए जा रहे हैं। तो आपसे पूछा जाए कि जो ये मेगा टेक्सटाइल पार्क बन रहे हैं वो कौन सी स्कीम के तहत बन रहे हैं, तो पीएम मित्र स्कीम के तहत। पीएम मित्र की फुल फॉर्म है PM mega integrated textile regions and apparel. Clear हो गया? आगे आते हैं। अब यहाँ पे होगा क्या, देखो अब इसको समझने से पहले आपने समझना होगा टेक्सटाइल। टेक्सटाइल मतलब हम कपड़ों की बात कर रहे हैं। अभी आज के समय में क्या होता है कि इंडिया की जो टेक्सटाइल सेक्टर है वो बहुत बड़ा है। ये जो कपड़ों वाली इंडस्ट्री है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। इसमें एक जगह पर हम क्या करते हैं, कपड़ों का प्रोडक्शन करते हैं, इनको बनाया जाता है। दूसरी जगह पर सिलाई विलाई होगी, तीसरी जगह पर उसके ऊपर जो कलरिंग है वो होगा, चौथी जगह पर डिज़ाइन होगा, है ना। तो क्या करना पड़ता है, एक जगह से दूसरी जगह पर उठा उठा के ले जाना पड़ रहा है। भाई यहाँ पर ये सारा काम हो गया, अब उठाकर दूसरी जगह पर दूसरे डिस्ट्रिक्ट में वो काम हो रहा है, तीसरे डिस्ट्रिक्ट में ये काम हो रहा है, दूसरे स्टेट में वो काम हो रहा है, उसके बाद जाके तैयार होता है। तो उसमें समय भी ज़्यादा लगता है और ट्रांसपोर्टेशन भी हो रहा है और ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट भी ज़्यादा लग रहा है। तो इसी का एक सॉल्यूशन निकाला गया, क्यों ना एक पूरा ऐसा पार्क बना दिया जाए जिसमें सारे काम हो रहे हों। सारे काम मतलब जो कपड़ा है उसकी स्पिनिंग, बुनाई, कढ़ाई, डाइंग, प्रिंटिंग, मैन्युफैक्चरिंग, एक्सपोर्टिंग सब उस जगह से हो रहा हो, एक ही जगह पर, एक ही ऐसा पार्क बनेगा बड़ा सा, वहीं पे सारे प्लांट्स लग जाएंगे, सारा काम उसी जगह पे होगा। आपको कोई भी ट्रांसपोर्टेशन करने की ज़रूरत नहीं। वो ट्रांसपोर्टेशन में जो प्रोसेस धीमी गति से बढ़ रहा था वो डिले प्रोसेस रुक जाएगा, मतलब अब काम तेज़ी से होगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे जो हमारा कॉस्ट था ज़्यादा लग रहा था इधर उधर यहाँ पे सामान को पहुँचाने में, वो कॉस्ट यहाँ पे कम हो जाएगा। एक ही जगह पे तैयार होगा, सीधा आपको एक्सपोर्ट करना है तो एक्सपोर्ट कर सकते हो, या फिर यहाँ यहीं से पैक होकर सीधा अपने डेस्टिनेशन तक पहुँचेगा, वो अपने गंतव्य तक पहुँचेगा। बात क्लियर हो गई? तो एक ही जगह पे सारे काम करवाना, इस प्रकार का यहाँ पर पार्क को बनाया जा रहा है। और इसके लिए यहाँ पर एक special purpose vehicle, special purpose vehicle का मतलब है एक अलग से बॉडी यहाँ पर बनाई गई है, जो कि बॉडी हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकार ओन करेंगी, उनके अंडर में ये बॉडी होगी और वो बॉडी इस प्रकार के पार्क को अलग अलग जगह पर एस्टेब्लिश करने का काम करेगी। इसके लिए पैसा कितना खर्चा जा रहा है, तो केंद्र सरकार की साइड से यहाँ पर इसके लिए एक बजट निकाला गया है, लगभग 4445 यानी 4445 करोड़ रुपए खर्चे जाएंगे 2027 से 28 तक। उसके बाद ये जो स्पेशल पर्पस व्हीकल है, ये जो पूरी बॉडी बनाई गई है, इसमें यहाँ पर जो हमारी राज्य सरकार है उनका 51% शेयर रहेगा और 49% शेयर रहेगा केंद्र सरकार का। ठीक है, ये जो बॉडी नहीं बनाई जाएगी और यही बॉडी क्या करेगी, इन पार्क को एस्टेब्लिश करने का काम करेगी। स्टेट गवर्नमेंट के पास में थोड़ा सा ज़्यादा आपको शेयर देखने को मिलेगा। ठीक है, आगे आते हैं। जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करने वाली है, यहाँ पे काफ़ी सारा कैपिटल फंड भी रिलीज़ करने वाली है, अलग अलग ट्रांचेस में पैसे रिलीज़ किए जाएंगे। प्लस एक चीज़ और ध्यान रखना, ये जो पूरा मामला किया जा रहा है ना, ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में इंप्लीमेंट किया जा रहा है, तो ministry of textile. Textile sector के लिए अलग से मंत्रालय है, वो है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल, जिसके तहत हम इस पीएम मित्र स्कीम को लागू कर रहे हैं और नए नए पार्क्स को बनाने का काम कर रहे हैं।
अब ये चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया का जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो एक बहुत बड़ा इंडस्ट्री माना जाता है। आप देखोगे इंडिया का जो एक कपड़ा वाला मार्केट है ना, ये 150 बिलियन डॉलर को क्रॉस कर चुका है, जिसमें से एक्सपोर्ट केवल 40 बिलियन डॉलर का हमने किया है। एक्सपोर्ट भी बहुत ज़्यादा हो रहा है और 2025-26 तक ये हमारा मार्केट टेक्सटाइल वाला खासकर ये हज़ार बिलियन डॉलर तक पहुंचाने का हमारा टारगेट है। उसी के लिए यहाँ पर इस प्रकार के जो पार्क्स है वो बनाए जा रहे हैं जहाँ पे काम तेज़ी से होगा, जल्दी होगा। इस इंडस्ट्री का रोल इतना बड़ा है कि इंडिया की जो इकोनॉमी है, भारत का जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, उसमें तीन परसेंट का कंट्रीब्यूशन इसी टेक्सटाइल सेक्टर से आता है। इक्कीस परसेंट लोगों को रोज़गार हमारे देश में इसी सेक्टर में मिला हुआ है। इंडिया छठा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है टेक्निकल टेक्सटाइल का, ये भी ध्यान रखना है। और छठा लार्जेस्ट सबसे बड़ा ग्लोबल शेयर है और हम लोग कॉटन जूट का भी प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा करते हैं। टेक्निकल टेक्सटाइल का मतलब है जो हमारी अलग अलग इंडस्ट्रीज़ में, जैसे गाड़ी मोटर में जो सीटें बनती हैं वहाँ पे लेदर का यूज़ हो रहा है, सीट बेल्ट का यूज़ हो रहा है, तो उसके लिए भी यहाँ पे कपड़ा लग रहा है, है ना। तो इस प्रकार की टेक्निकल टेक्सटाइल का प्रोड्यूसर भी भारत छठे लार्जेस्ट नंबर पर आता है। अब कपड़े जो बनाए जाते हैं वो अलग अलग चीज़ों से, cotton, silk, wool, manmade fibre, jute से यहाँ पर बन रहा है। तो इन सभी सेक्टर्स में कहीं ना कहीं, इन सभी चीज़ों में आप देखोगे इंडिया कहीं ना कहीं स्टैंड कर रहा है दुनिया भर में। जैसे अगर हम कॉटन की बात करें तो कॉटन दूसरा, मतलब कॉटन प्रोड्यूसिंग वाले देश के मामले में इंडिया दूसरे नंबर पर आता है। सिल्क के मामले में again India second largest producer है। उसके बाद वूल के मामले में India third largest sheep population रखता है दुनिया भर में। शीप की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा और उसी से यहाँ पर वूल बनता है, ऊन बनता है। तो अगर हम रैंक की बात करें तो सबसे ज़्यादा वूल प्रोड्यूसर कंट्रीज़ में इंडिया छठे नंबर पर आता है, ठीक है। तो जो क्लीन वूल होता है उसमें छठे छठे नंबर पर आता है और जो ग्रीजी वाला वूल प्रोड्यूसर होता है उसमें नाइन्थ नंबर पर आता है। तो कहीं ना कहीं इंडिया का रोल काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। इस सेक्टर का इंपॉर्टेंस ये भी है इकोनॉमिकल, क्योंकि ये सेक्टर काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है। इसमें ग्रोथ हमने पिछले कुछ सालों में लगभग 2.7% की हाई ग्रोथ देखी है। एम्प्लॉयमेंट भी काफ़ी सारे लोगों को मिल चुका है, रोज़गार मिल रहा है। आने वाले समय पर टारगेट है कि हम लोग और सारे रोज़गार को, और सारे लोगों को रोज़गार दें इसी पर्टिकुलर सेक्टर से रिलेटेड है, ठीक है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट वाले सेक्शन से लिंक कर पाओगे। यहाँ पे बात की जा रही है ओरंग नेशनल पार्क के बारे में। तो ये ओरंग नेशनल पार्क क्या है, इसको हम लोग ये समझते हैं, ठीक है। न्यूज़ में क्या है, क्योंकि हाल ही में एक बहुत ज़्यादा एज का जो राइनो है उसकी डेथ हो जाती है, तो इस वजह से यहाँ पर ये ओरंग नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व न्यूज़ में है। तो ओरंग नेशनल पार्क कहाँ पर लोकेटेड है? इंडिया के अंदर में जो असम राज्य है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में, वहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट है सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट, वहीं पर आपको ये ओरंग नेशनल पार्क देखने को मिलेगा। अगर मैं लोकेशन दिखाना चाहूँ, ये हो गया नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट, या येलो कलर का स्टेट दिख रहा होगा असम बड़ा सा, यहीं पर एक डिस्ट्रिक्ट है सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट, वहीं पर ब्रह्मपुत्र नदी बहती है, उसके नदन साइड में आपको ओरंग नेशनल पार्क देखने को मिलेगा। इस पार्क को एक सेंचुरी की तरह यहाँ पर इस्टेब्लिश किया था 1985 में, बाद में इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर कर दिया गया 1999 में। और उसके बाद में ये ध्यान रखना, ये इंडिया का फोर्टी नाइन्थ नंबर का टाइगर रिजर्व भी है, मतलब एक टाइगर रिजर्व का टैग भी इसको मिला हुआ है और 2016 में यहाँ पर इसको टाइगर रिजर्व का टैग दिया गया था।
इसी ओरंग नेशनल पार्क को हम लोग मिनी काजीरंगा नेशनल पार्क भी बोलते हैं। क्यों? काजीरंगा नेशनल पार्क भी आपको असम में देखने को मिलेगा, जहां पर एक सींग वाले राइनो की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अब काजीरंगा नेशनल पार्क का नाम ही देकर इसको ओरंग नेशनल पार्क को मिनी काजीरंगा के नाम से जानते हैं। क्यों? क्योंकि दोनों ही नेशनल पार्क्स के जो कह सकते हो फीचर्स हैं, वहाँ की घासें हैं, वहाँ का लैंडस्केप है, काफ़ी सिमिलर नज़र आता है। बाकी ओरंग नेशनल पार्क में कई सारे अलग अलग प्रकार के जानवरों की प्रजातियां देखने को मिल जाएंगी, प्लस पेड़ पौधों की प्रजातियां देखने को मिल जाएंगी। तो great Indian one horn rhino, एक सींग वाला जो गैंडा है वो अक्सर न्यूज़ में रहता है, ये वाली प्रजाति भी इस ओरंग नेशनल पार्क में पाई जाती है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में FIPIC समिट 2023 के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। FIPIC का मतलब है forum for India Pacific Islands cooperation, ठीक है। अब यानी कि एक ऐसा मंच जहाँ पे इंडिया और पैसिफिक आइलैंड वाली जो कंट्रीज़ हैं वो आपस में मिलकर कोऑपरेट करके काम कर रही होती हैं। तो अभी 22 मई को ये पूरा इवेंट हुआ था और कहाँ पे हुआ था? पोर्ट मोर्सबे पे। पोर्ट मोर्सबे ये जगह जो है वो पपुआ न्यू गिनी में है। आपको पता होगा पपुआ न्यू गिनी के जो प्रधानमंत्री हैं वो काफ़ी न्यूज़ में आ गए थे जब इन्होंने यहाँ पर पीएम मोदी के पैर छुए थे, तो ठीक है, जब पीएम मोदी को वेलकम किया था, याद आ रहा होगा। तो उसी समय पर यह समिट भी न्यूज़ में था, FIPIC समिट, इसी को अटेंड करने के लिए प्रधानमंत्री गए थे। तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने पैसिफिक आइलैंड वाले जो कंट्री हैं उनके जो लीडर्स हैं उनके साथ में बातचीत करी है एक FIPIC समिट में, और ये समिट हुआ था पपुआ न्यू गिनी के अंदर में, खासकर जो पोर्ट मोर्सबे जगह है वहाँ पर। क्लियर हो गया। अब उसके बाद में यहाँ पर ध्यान में रखना है कि जो डिस्कशन हुआ था ना इंडिया और पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज़ के बीच में, ये डिस्कशन कॉमर्स, टेक्नोलॉजी, हेल्थ, उसके बाद क्लाइमेट चेंज को लेकर किया गया है। अब ये कंट्रीज़ कहाँ पर हैं, पहली बात तो ये बताओ जहाँ पे ये मीटिंग हुई है पपुआ न्यू गिनी वो कहाँ पर है। आप ये वर्ल्ड मैप देख रहे हो, इधर इंडियन ओशन है, इधर पैसिफिक ओशन है। पैसिफिक ओशन ये में ही ये जो पपुआ न्यू गिनी आइलैंड है ये आपको दिख रहा होगा। जापान से बड़ा आइलैंड है पपुआ न्यू गिनी, ये आपने ध्यान में रखना है। हालांकि चर्चा आजकल काफ़ी ज़्यादा है। तो ये जो F I P C I F I P I C जो ग्रुप है ये कितना बड़ा ग्रुप है अब आपको पता चलेगा। इसका फुल फॉर्म मैं आपको बता चुका हूँ, इंडिया और पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज़ जो हैं इनके बीच में कोऑपरेशन बनाने के लिए इस समिट को किया जाता है। तो एक मल्टीनेशनल ग्रुप है, यानी कई सारे देश हैं, लगभग एक तो इंडिया हो गया, दूसरा यहाँ पे चौदह अलग से पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज़ हैं। मतलब इंडिया इस ग्रुप का हिस्सा नहीं है, ये ध्यान रखना। इंडिया अलग से इन चौदह देशों के साथ में बातचीत करता है। FIPIC का मतलब है देखो इंडिया और पैसिफिक आइलैंड, तो पैसिफिक आइलैंड्स में ये चौदह आइलैंड्स हैं, Cook Island, Fiji, Kiribati, Marshall Islands, Micronesia, Nauru, Niue, Samoa, Solomon Island, Palau, Papua New Guinea, Tonga, Tuvalu और वनाउतु। ठीक है, अभी मैं आपको दिखाऊं तो सब यहीं पर हैं, Palau, Nauru, Solomon Island, Tuvalu, Vanuatu, Fiji, Marshall Island, सब यहीं पर आपको देखने को मिलेंगे। माइक्रोनेशिया, ये सब के सब यहाँ पर कंट्रीज़ हैं जो कि पैसिफिक आइलैंड्स में, मतलब पैसिफिक ओशन में आती हैं, इस वजह से पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज़ के नाम से जानते हैं। तो भारत इनके साथ में कोऑपरेट करता है, इनके साथ में काफ़ी समिट करता है इस वाले मंच के माध्यम से, FIPIC के माध्यम से। तो इन सभी देशों के जितने भी हेड थे, है ना, सरकारी हेड थे, वो सब यहाँ पर मिले थे।
2014 में। 2014 में नवंबर में ही पहली बार यहाँ पर इस प्रकार का समिट हुआ था, ठीक है। और उसके बाद से यहाँ पर आप कह सकते हो कि एक बार फिर हुआ था, फिर उसके बाद यहाँ पे अभी सबसे पहली बार फर्स्ट टाइम 2014 में नवंबर में फिजी के अंदर ये वाला जो समिट है वो किया गया था। अब जाकर अब फिर से यहाँ पर ये जो समिट है वो देखने को मिला है। इस समिट के अंदर मेन मकसद यही है कि इन देशों के साथ में हम कोऑपरेशन कर सकें। और कोऑपरेशन किन किन चीज़ों को लेकर, अभी जो डिस्कशन किया गया है कॉमर्स यानी व्यापार को लेकर, टेक्नोलॉजी को लेकर, हेल्थ केयर को लेकर, या फिर साथ ही साथ में क्लाइमेट चेंज को लेकर। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल में नीति पास के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। तो अभी यहाँ पे डिफेंस और सिक्योरिटी के जो सोर्सेस हैं उनके थ्रू बताया जा रहा है कि हाल ही में चाइना की साइड से, यानी कि चाइना अपनी वाली साइड में, बॉर्डर में अपनी वाली साइड में क्या कर रहा है, बहुत सारा कंस्ट्रक्शन कर रहा है, रोड लिंक्स, हेलीपैड्स वगैरह बना रहा है, सारंग, पोलिंग, जिंडो वाली जगह पर, जो कि नीति पास के जस्ट अपोजिट साइड में है। मान लो यहाँ पर ये इंडिया है और इधर पीछे चाइना है, बीच में ये नीति पास है और इधर इंडिया है, तो जस्ट यहीं पर अपनी साइड पर ही, लेकिन बहुत सारा तेज़ी से डेवलपमेंट कर रहा है। ये बातें हमें पता चली हैं। इसी वजह से जो नीति पास है वो न्यूज़ में है, क्योंकि नीति पास के जस्ट पीछे ही चाइना डेवलपमेंट कर रहा है। तो नीति पास क्या है, ये एक इंटरनेशनल हाई माउंटेन पास है। कितनी ऊंचाई पर है? लगभग 16,686 फीट की ऊंचाई पर है, जो कि इंडिया चाइना के बॉर्डर पर है। अब ये कहाँ पर है? उत्तराखंड पर। उत्तराखंड भी आप देखोगे तो एक बहुत बड़ी बाउंड्री को शेयर करता है चाइना के साथ में, और इवन यहाँ पर ये चाइना नहीं है, ये तिब्बत वाला रीजन है जिसको चाइना ने कब्जा रखा है, ठीक है। अब अगर मैं उत्तराखंड के मैप को बिल्कुल बॉर्डर के पास से दिखाऊँ, यहाँ पर बॉर्डर के पास से, तो ये आप देख पा रहे होंगे ये छोटा सा जो मैंने गोला बना दिया यहीं पर है नीति पास, ठीक है। इसको मैं दिखा देता हूँ एक बार और अच्छे से। तो ये उत्तराखंड हो गया और यहाँ पर आपको ये नीति पास देखने को मिल जाएगा। पहाड़ों के बीच में छोटी सी जगह आपको देखने को मिल जाएगी। वैसे इस नीति पास को बंद कर दिया गया है बहुत पहले। तो चाइना यहाँ पे लगातार डेवलपमेंट कर रहा है, ये हमारे पास में न्यूज़ निकल कर आई है। तो नीति पास की जो लोकेशन है वो ज़रूर से ध्यान में रखनी है। नीति पास क्या करता है? उत्तराखंड को तिब्बत के सदन वाले हिस्से से कनेक्ट करता है। एक ज़माने में यहाँ पर इंडिया और तिब्बत के बीच में व्यापार इसी वाले रास्ते से हुआ करता था, लेकिन 1962 में जब इंडिया चाइना के बीच में लड़ाई हुई थी, जो युद्ध हुआ था, उसके बाद से ही कह सकते हो इस जगह को बंद कर दिया गया, इस पास को, इस एरिया को बंद कर दिया गया, ठीक है। अब ये तो हो गया नीति पास। अब यहीं पर आपको थोड़ा सा नीति वैली के बारे में भी जान लेना है। तो ये भी एक रिमोट वैली है जो कि कहाँ पर है? गढ़वाल हिमालयाज में स्थित है, यानी कि उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में। ये जो वैली है, इस वैली में, इस वैली के बीच में एक इंपॉर्टेंट नदी बहती है जिसका नाम है धौली गंगा। वैली क्या होता है? इस प्रकार से, यानी कि आप देख पा रहे हो एक पहाड़ यह है, एक पहाड़ यह है, बीच में इस प्रकार की जगह है, साइड में नदी बह रही है, ये यहाँ पर वैली कहलाती है, ठीक है। मैं आपको समझाने के लिए आसानी से शब्दों में यहाँ पर एक पिक्चर का यूज़ कर रहा हूँ। अब बोला जा रहा है कि नीति वैली भी काफ़ी ऊंचाई पर है, पहाड़ों में है, बहुत हाई ऑल्टीट्यूड में आपको ये देखने को मिल जाएगी। तो जहाँ पे जो गर्मियों सॉरी सर्दियों का समय होता है, विंटर सीजन, वो बहुत हार्ड होता है, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। तो उस समय पर नीति वैली के अंदर में जितने भी लोग रह रहे होते हैं वो सब उतर कर आ जाते हैं नीचे की साइड में, और उसके बाद में अप्रैल वगैरह के महीने में वापस वो अपने एरिया में चले जाते हैं। इस नीति वैली में लगभग 24 गाँव हैं जो कि बसे हुए हैं। बहुत सारी जो पॉपुलेशन यहाँ पे रहती हैं वो ज़्यादातर भोटिया शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करती हैं। ये जो नीति पास है आपको, सॉरी ये जो नीति वैली आपको दिख रहा है, यहाँ पे कई सारे जो गांव भी आपको देखने को मिलेंगे, जैसे नीति गांव भी आपको देखने को मिलेगा जो कि लास्ट विलेज है। ये लगभग कह सकते हो कि 3600 मीटर की ऊंचाई पर है और इस वैली का सबसे इंपॉर्टेंट विलेज है। कौन सा वाला गाँव? नीति वाला गाँव, नाम ही उस गाँव का नीति है। नीति गाँव बेसिकली इंडिया चाइना के बॉर्डर पर सबसे आखिरी गाँव आपको देखने को मिल जाएगा। और ये जो गाँव है ना, ये नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर यहाँ पे बसा हुआ है, आप ऐसा कह सकते हो। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल में एन वी एस ज़ीरो वन के बारे में डिस्कशन किया गया है। अब ये क्या है, तो Indian Space Research Organisation that is ISRO. ISRO यहाँ पे पूरी तरह से तैयार हो चुका है एक एन वी एस ज़ीरो वन की जो सैटेलाइट है उसको लॉन्च करने के लिए। ये सैटेलाइट लॉन्च की जाएगी एक रॉकेट के माध्यम से जिसका नाम है G S L V mark three rocket. यहाँ पे ये वाला रॉकेट देख पाओगे, ह्यूज साइज का ये रॉकेट होता है। एक होता है पी एस एल वी, एक होता है जी एस एल वी। ये जी एस एल वी वाला है, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल इसको बोलते हैं। तो आंध्र प्रदेश श्रीहरिकोटा से यहाँ पर इसको लॉन्च किया जा रहा है। तो इस वजह से यहाँ पर जो एन वी एस है ये, ये न्यूज़ में एन वी एस ज़ीरो वन आपसे पूछा जा सकता है, N V S zero one recently news में ये क्या है, तो ये एक प्रकार की नेविगेशन सैटेलाइट है। अब नेविगेशन सैटेलाइट का मतलब ये होता है कि आपको आपके मोबाइल फ़ोन में जो लोकेशंस हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर इस सैटेलाइट के माध्यम से मिलती हुई चलेंगी। जैसे आज आप जीपीएस सिस्टम यूज़ करते हो ना, जीपीएस सिस्टम अमेरिका का है। अब धीरे धीरे इंडिया जीपीएस सिस्टम को पछाड़ रहा है। भारत के पास में नेविक सिस्टम, भारत ने अपना खुद का नेविगेशन सिस्टम बना लिया है, नेविक, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है। इंडिया अपना खुद का नेविगेशन सिस्टम यूज़ कर रहा है, नेविक। इसमें बहुत सारी सैटेलाइट हमने अंतरिक्ष में लॉन्च कर रखी है और वो सैटेलाइट क्या करती है, हमें लोकेशन देने का काम करती है। यानी कि आप मैप वगैरह में देखते हो ये जगह यहाँ पर है, ये जगह यहाँ पर है, तो वो लोकेशन देने का काम। अभी आप जीपीएस सिस्टम यूज़ करते हो, मोबाइल फ़ोन में जीपीएस आता है, बट अभी नेविक भी आ चुका है, ध्यान रखना है। इंडिया नेविक को बना चुका है, अपना खुद का यहाँ पे जीपीएस, खुद का नेविगेशन सिस्टम बना चुका है। इस जीपीएस जीपीएस सिस्टम से क्या हो सकता है, आप इंडिया की सारी मैपिंग तो कर सकते हो, साथ ही साथ में इंडिया के बॉर्डर के 1500 किलोमीटर आर पार भी यहाँ पर देख सकते हो, आप दूर दूर तक मैपिंग कर पाओगे। तो ये जो N V S series of satellite है ना, जो अभी हमने लॉन्च करी है एन वी एस ज़ीरो वन, ये जो सैटेलाइट है, ये सैटेलाइट हमारे नेविक के फीचर्स को बढ़ावा देगी, नेविक को और ज़्यादा आगे पुश करने में मदद करेगी। अब ये नेविक क्या है, यह है नेविगेशन विद इंडियन सैटेलाइट, इसकी फुल फॉर्म है नेविगेशन विद इंडियन सैटेलाइट, यानी जो लोकेशंस का पता किया जा रहा है वो बेसिकली इंडियन सैटेलाइट का यूज़ करके किया जा रहा है। आप देखते हो ना सारी मैपिंग, रोड वगैरह जैसा चेक करते हो, तो वो सब यहाँ पे अब इंडिया वाले सिस्टम से किया जा रहा है। नेविक उसी चीज़ को यहाँ पे हम लोग बोल रहे हैं।
अब नेविक में लगभग सात सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया है और वो जो सात सैटेलाइट हैं वो चौबीस इंटू सेवन यानी कि हमेशा चौबीसों घंटे काम कर रही हैं और जो कि यहाँ पे अर्थ के आसपास घूम रही हैं, हमें सारा मैपिंग प्रोवाइड करवा रही हैं, डेटा प्रोवाइड करवा रही हैं। ये इसमें से ना जो हमने सात सैटेलाइट लॉन्च करी हैं, चार तो हमने जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में लॉन्च करी हैं और सॉरी तीन जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में लॉन्च करी हैं और चार हमने जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में। अब ये जियो स्टेशनरी और जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट कौन से होते हैं, तो देखो सबसे पहली चीज़, अर्थ के आसपास आपको काफ़ी सारे ऑर्बिट देखने को मिलेंगे। अर्थ से थोड़ी सी दूरी पर आता है सबसे पहले लो अर्थ ऑर्बिट जो सबसे नीचे होता है, ठीक है, उस पर भी सैटेलाइट्स लॉन्च होती हैं। अब उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे एक आता है जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट, फिर उसके बाद जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है, और उसके बाद में आपको ये देखने को मिल जाएगा एक और ऑर्बिट जिसको हम लोग बोलते हैं जियो स्टेशनरी ऑर्बिट, ठीक है। तो जियो स्टेशनरी, सॉरी जो मैंने अभी आपको दिखाया था ना जियो स्टेशनरी ऑर्बिट है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट काफ़ी ज़्यादा दूरी पर आपको देखने को मिल जाएगा। ये छत्तीस हज़ार किलोमीटर दूर आप कह सकते हो, यानी पृथ्वी से छत्तीस हज़ार किलोमीटर दूर ऊपर जाना पड़ेगा तब जाके यहाँ पर आप जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट तक पहुँच सकते हो, जहाँ पे सैटेलाइट्स को लॉन्च करने का काम किया जाता है। तो इसमें से कई सारी सैटेलाइट्स जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट पर हैं, कुछ सैटेलाइट्स यहाँ पर जियो स्टेशनरी ऑर्बिट पर हैं। तो ये जो नेविक का कवरेज है, इस नेविक ने क्या किया है, मतलब ये इंडिया के रीजन को प्लस यहाँ पे कह सकते हो कि हमारी जो बाउंड्री है, भारत की जो बाउंड्री है, उससे 1500 किलोमीटर दूरी पर आप देख पाओगे उस पर्टिकुलर रीजन की मैपिंग हम लोग कर सकते हैं। ये आपको क्या क्या प्रोवाइड करवाएगा, आपको लोकेशन बेस्ड सर्विसेज, उसके बाद में आप इसका यूज़ कर सकते हो मैरीन ट्रांसपोर्टेशन के अंदर में, कहीं पर सर्वे करना है उसके लिए यूज़ कर सकते हो, साइंटिफिक रिसर्च के लिए भी यहाँ पर इसका यूज़ किया जा सकता है। क्लियर हो गया। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। आज का जो थंबनेल वाला आर्टिकल था ना वो इसी के ऊपर है, G B U fifty seven को लेकर। ये G B U fifty seven क्या है डिस्कस करेंगे। यूएस की मिलिट्री ने हाल ही में एक पिक्चर का पोस्ट किया है और पिक्चर जो था वो इसी पावरफुल बॉम्ब को लेकर है। ये बॉम्ब आप देख पा रहे हो, इसी को हम लोग G B U fifty seven के नाम से जान रहे हैं। इसको डिज़ाइन ऐसे किया गया है कि कभी कभी होता है ना कि अगर मान लो न्यूक्लियर वॉर हो गया या न्यूक्लियर वेपन कहीं पर छोड़ा जा रहा है तो उसके लिए कई सारी जगह पर बंकर बना लिए जाते हैं, ज़मीन के अंदर यहाँ पर घुसकर बैठ जाते हैं। तो ये वाला जो बॉम्ब है ये ज़मीन के अंदर घुसकर जाकर बंकर को उड़ा सकता है। ये इसके अंदर ताकत है, यानी अर्थ के अंदर जाकर ये बॉम्ब फटेगा, अर्थ के अंदर जाएगा और अपने टारगेट पर हिट होकर ये फटेगा। तो इस प्रकार का बॉम्ब भी आपको देखने को मिलेगा जिसको G B U fifty seven के नाम से जानते हैं, ठीक है। इस बॉम्ब को हम लोग एम ओ पी के नाम से भी जानते हैं। एम ओ पी मतलब है मैसिव ऑर्डिनेंस पेनिट्रेटर, ठीक है। अब ये जी पी एस गाइडेड है, यानी वही जैसे मैंने बोला था यू एस का जी पी एस सिस्टम है ना, तो उसी सिस्टम का, उसी सैटेलाइट की जो लोकेशन है उसका यूज़ करके क्या होता है, ये अर्थ के अंदर घुसता चले जाएगा और घुसने के बाद में अपने टारगेट को, जहाँ पर वो बंकर वगैरह बना होगा ज़मीन के अंदर में, जैसे पुतिन का बंकर आपने सुना होगा, कई बार पुतिन बंकर में चले गए तो ज़मीन के अंदर जो बंकर्स बने हुए होते हैं वहाँ पे जाकर उस बंकर को ये तबाह कर सकता है, ये टारगेट उड़ा सकता है।
ठीक है, तो बोला ये जा रहा है कि जो ये जीपीएस बॉम्ब है ना, ये कहीं ना कहीं हमारे दुनिया का most powerful non nuclear bombs में आता है। नॉन न्यूक्लियर बॉम्ब्स में कई सारे बॉम्ब्स है, उसमें से एक बॉम्ब ये भी है। अच्छा, इस बॉम्ब को किसने बनाया है? तो इसको मैन्युफैक्चर किया गया है बोइंग के थ्रू, ये ध्यान रखना है। और इस बॉम्ब का यूज़ जो है यूनाइटेड स्टेट्स की जो एयरफोर्स है वो भी कर रही है। इसको इसको इसलिए बनाया गया है ताकि जो ज़मीन के अंदर बंकर्स बने होते हैं दुश्मन के, उनको पूरी तरह से ख़त्म किया जा सके। इस बॉम्ब का साइज़ देखोगे तो 20.5 फीट लंबा है और 31.5 इंचेस डायमीटर देखने को मिलेगा। वजन 14,000 किलोमीटर है। इसमें वॉर हेड केस इस तरीके से बनाया गया है कि ये एकदम से नहीं फटेगा, अपने टारगेट तक आराम से पहुंच जाएगा और अपने टारगेट पर पहुंचने के बाद में ये फटेगा। इस प्रकार की चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। ठीक है, एक आगे स्टील का एलॉय आपको ये देखने को मिलेगा जैसे ये लगा हुआ है और ये धरती के अंदर जाकर टारगेट पर हिट करके फटेगा। तो दोस्तों ये थे सारे के सारे हमारे आर्टिकल्स। नाउ स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स रैपिड फायर के क्वेश्चंस को। जो भी कुछ यहाँ पे आपने सुना है, पूरे लेक्चर से सीखा है, उसको टेस्ट के फॉर्म में अटेम्प्ट करना है। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, सारे क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगा स्टार्टिंग में, आपने आंसर देने हैं, फिर लास्ट में आपको एक साथ सभी क्वेश्चंस के आंसर्स बताऊंगा। अपना स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना। Question number one, I R I S T surface launch missile system जो है यह हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है। ये सिस्टम कौन से देश को बिलोंग करता है? Option A Russia, B USA, C Germany, sorry C India या फिर डी जर्मनी। बताओ इसका सही उत्तर क्या है। सिंपल सा क्वेश्चन है। अगले सवाल पर आते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा गया है लैंड लॉर्ड पोर्ट मॉडल। जो लैंड लॉर्ड पोर्ट मॉडल है इसको लेकर दो स्टेटमेंट्स है, बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ये जो पोर्ट होते हैं ये पब्लिकली गवर्न्ड पोर्ट अथॉरिटी के माध्यम से रेगुलेट किए जाते हैं, यानी कि एक सरकारी बॉडी होती है वही एक रेगुलेटरी बॉडी होती है, जबकि प्राइवेट कंपनी का काम केवल ये होता है कि पोर्ट को जो बाकी ऑपरेशन का काम है वो करना। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो प्राइवेट फर्म है उनके पास में इस लैंडलॉर्ड पोर्ट की ओनरशिप होती है, यानी प्राइवेट कंपनियां ही ओनर होती हैं इस लैंडलॉर्ड पोर्ट की इस वाले मॉडल में। तो बताओ यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, B two only, C दोनों सही हैं या फिर डी दोनों गलत हैं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे हीट वेव को लेकर पूछा गया है। दो स्टेटमेंट से बताओ कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, जो हीट वेव है ये बेसिकली एक पीरियड है जिसमें एबनॉर्मल तरीके से हाई टेम्परेचर हो जाता है। ठीक है, एकदम से यहाँ पर टेम्परेचर का इंक्रीज हो जाना। ये हम लोग इंडिया में खासकर नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में गर्मियों में ज़्यादातर हीट वेव्स देखते हैं। सेकंड स्टेटमेंट, जो हीट वेव है ये कह सकते हो कि मुश्किल से मार्च और जून के महीने में आपको ये देखने को मिलेगा और कुछ रेयर केसेस में जुलाई में भी हीट वेव आता है। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, B two only, C दोनों सही हैं या फिर डी दोनों गलत हैं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया मेगा टेक्सटाइल पार्क के रेफरेंस में दो स्टेटमेंट्स है, फिर से बताओ कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, ये जो मेगा टेक्सटाइल पार्क है ये पीएम विकास स्कीम के अंडर में आता है। दूसरा स्टेटमेंट, एक स्पेशल पर्पस व्हीकल, एक अलग से बॉडी बनाई गई है जो कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार ओन करेंगी और यही बॉडी का मेन काम होगा इन टेक्सटाइल पार्क को आगे लागू करना, जो ये प्रोजेक्ट है इसको आगे लागू करना। तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, B two only, C दोनों सही हैं या फिर डी दोनों गलत हैं।
अगला क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा है, ओरंग नेशनल पार्क कौन से राज्य में स्थित देखने को मिलेगा? A Assam, B Kerala, C Tamil Nadu या फिर डी गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है forum for India Pacific Island cooperation यानी FIPIC को लेकर दो स्टेटमेंट से बताओ कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, ये जो बॉडी है ये एक मल्टीनेशनल ग्रुपिंग है, यानी कई सारी कंट्रीज इसका हिस्सा है। ये एक कॉपरेशन है जिसमें एक तरफ इंडिया है और दूसरी तरफ चौदह पैसिफिक आइलैंड नेशंस हैं। सेकंड स्टेटमेंट बोलता है कि FIPIC का समिट जो 2023 वाला हुआ है ये हाल ही में दिल्ली के अंदर हुआ है, तो बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, B two only, C दोनों सही हैं या फिर डी दोनों गलत हैं। तो दोस्तों आज हमारे पास में क्वेश्चंस बस इतने ही सही थे और आई होप आप लोगों ने मैक्सिमम क्वेश्चन को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। देखते हैं और लास्ट वाले क्वेश्चन से आंसर को कवर करना स्टार्ट करेंगे। आप लोग रीमैच करना और जो भी स्कोर आया था उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना। तो आखिरी क्वेश्चन से आंसर को देखना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे आपसे पूछा गया था forum for India Pacific Island cooperation को लेकर, तो यहाँ पे तो पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, एक मल्टीनेशनल ग्रुप है और इस ग्रुप में एक तरफ इंडिया दूसरी तरफ चौदह पैसिफिक आइलैंड नेशंस जो हैं आपस में कॉपरेट करके काम करते हैं। दूसरा स्टेटमेंट गलत क्यों है? क्योंकि इसका 2023 का जो समिट है वो दिल्ली में नहीं हुआ था। ज़रा आप बताओगे नीचे उस प्लेस का नाम बताओ जहाँ पर यह समिट हुआ है रिसेंटली। आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन में पूछा गया था ओरंग नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है, तो असम के अंदर आपको यह स्थित देखने को मिलेगा। ठीक है, तो असम के अंदर, अच्छा याद है कि आपको वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर ये आपको ओरंग नेशनल पार्क देखने को मिलेगा, ज़रा उस डिस्ट्रिक्ट का नाम बताना। अगले क्वेश्चन में पूछा गया था मेगा टेक्सटाइल पार्क के बारे में, तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स हैं, बताओ कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट तो सरासर गलत है। क्यों गलत है? क्या ये टेक्सटाइल पार्क पीएम विकास स्कीम के अंडर में चलाया गया है? नहीं, ये चलाया गया है पीएम मित्र स्कीम के अंदर में। आपको याद होगा पीएम मित्र स्कीम मैंने पढ़ाया था, तो पहला स्टेटमेंट हो गया गलत। दूसरा सही है क्योंकि यहाँ पर इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए, इस पर्टिकुलर स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक अलग से बॉडी बनाई गई है जो कि केंद्र सरकार राज्य सरकार के थ्रू ओन की जाएगी और वही यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को लागू करने का काम करेगी। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option number B two only. फिर अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था हीट वेव को लेकर बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। यहाँ पर दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं क्योंकि हीट वेव यहाँ पर एक एबनॉर्मल हाई टेम्परेचर वाली कंडीशन को बोलते हैं और इंडिया में हीट वेव आपको मार्च, जून और कभी कभी जुलाई में भी देखने को मिल जाता है। तो सी इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था लैंडलॉर्ड पोर्ट मॉडल को लेकर, एक सेकंड ये रहा, बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पर केवल पहला वाला स्टेटमेंट सही है, दूसरा वाला गलत है। पहला वाला इसलिए सही है क्योंकि यहाँ पर एक सरकारी पोर्ट अथॉरिटी बनाई जाती है जिसका मेन काम होता है कि इस पूरे लैंडलॉर्ड पोर्ट मॉडल के अंदर में जो बंदरगाह होता है ना, उस बंदरगाह को गवर्न करने का, उसका रेगुलेट करने का काम सरकारी बॉडी का होता है। सही है पहला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट, प्राइवेट कंपनी के पास में ओनरशिप होती है इस पोर्ट की इस मॉडल के अंदर, तो ऐसा नहीं है।
जो लैंड पोर्ट मॉडल के अंदर पोर्ट तैयार किए जाते हैं वहाँ पर प्राइवेट फर्म नहीं, गवर्नमेंट फर्म का एक बहुत बड़ा रोल होता है। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, Iris T surface launch missile system recently news में था, बताओ कौन से देश का है? तो वो ऑप्शन नंबर डी जर्मनी का है, जिसको अभी यूरोपियन नेशंस और साथ ही साथ में नेटो के दो कंट्रीज़ है जो कि इसको परचेज करना चाह रहे हैं और जर्मनी के साथ में बातचीत कर रहे हैं। तो दोस्तों ये था सारा का सारा डिस्कशन। आई होप आपको मज़ा आ चुका होगा। तो क्या स्कोर आया है आपका, कौन कौन से क्वेश्चन गलत किए हैं और क्यों गलत किए हैं? गलत हुए हैं तो कोई बात नहीं, परेशान ना हो, कल फिर से वीडियो में मिलेंगे। और कल फिर से आपने पूरे कंसंट्रेशन के साथ में जो आर्टिकल्स हैं उनको सुनना है, सुनने के बाद में क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है, टेस्ट अटैम्प्ट करना। कल ऑब्वियस सी बात है आपका स्कोर इंप्रूव होगा, जिसका स्कोर इंप्रूव नहीं हुआ है। चलो फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।